इलेक्टोनिक्स कम्पनी आकाई ने भार्त के अंदर अपना नया स्मार्ट टीवी लॉंज कर दिया है जो कि आपको च्यार स्क्रीन साइज में देखने को मिलेगा 32 इंच, 43 इंच, 50 इंच और 55 इंच तो वीडियो पर आगे चलने से पहले में आपको आकाई कंपनी के बारे में थोड़ा बुद बता देता हूँ, देखिए आकाई जो कंपनी है वो जापान की काफी फेमस इलेक्टोनिक्स कंपनी है और इसकी स्तापना सन 1929 में जापान के ट्योक्को सहर के अंदर हुई थी, इ यहाँ पर आपको LG का WebOS Operating System देखने को मिलेगा, मैं आपको बता लीता हूँ कि LG का WebOS Operating System पूरी दुनिया में LG के TV के अंदर यूज होता है, इस Operating System के अंदर आपको Amazon, Prime Video, Disney Plus, Showstar, Apple TV जैसे Live Streaming जो एप हैं वो भी देखने को मिलते हैं, इस TV के साथ आपको एक Magic Remote भी देखने करनी जारी है कि जिस पकार से हम कंप्योटर को अपने माउस से कंड्रो剛 करते हैं और वहां पर आपको कर से आपको करसर देखने को मिलता है उसी पकार से इस Remote के द्वारा भी आप अपने TV को कंड्रोल कर जकते हैं, आपको अपने TV के अंदर कर सक मिलेगा, उस करसर्से आप अपने टीव को असानी से कंट्रॉल कर पाएंगे इसके लाव यहाँ पर आपको एमेजन्स एलेक्सा का वोईस अशिस्टेंट देखने को मिलता है तो आप अपने वोईस से भी अपने टीवी को कंट्रॉल कर जकते हैं तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इस टीवी की पिचल ही डेफिनेशन में देखने को मिलते हैं इसके लाव यहाँ पर आपको HDR10, HLG जीसे काफी लेटिस्ट फिचर भी देखने को मिलेंगे इन टीवी के दर आपको डोल वाई ओडियो का स्पोर्ट भी देखने को मिलता है अब हम बात कर लेते हैं इसके स्टोरिज के बारे में तो यहाँ पर आपको 1.5 GB की रैम याँकि 1.5 GB रैम दी गई है और 8 GB आपको यहाँ पर स्टोरिज देखने को मिलती है तो अकोर्डिंग एक टीवी के हिसाब से यह काफी इनफ होती है तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इनके प्राइज के बारे में तो यहाँ पर आकाई EMI के द्वारा भी खरीद पाएंगे नो कोस्ट EMI पर खरीदने के लिए आप बजाज का क्रेडिट कार यूज कर सकते हैं बजाज फाइनस का या फिर आप कोटेक बैंक का कर सकते हैं और पिन लैब्स का भी आप यूज कर सकते हैं यह टिवी फिलहाल सिर्फ लौंच ही और इसके बारे में नहीं कोई information मिली है कि कब तक ये market में available हो जाएंगे तो जैसे ही इनसे related कोई update सामें मिलती है हम जल्द ही एक और नई वीडियो लेकर आएंगे आई होप कि ये वीडियो आपको काफ़ अच्छी लगी होगी तो प्लीज हमारे इस वीडियो के लाइक ज़र कीजिए चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बूलिए फिर मिलेंगे ऐसी ही एक latest वीडियो के साथ तब तक जैहीं जैभारत